सवाल जो पार्टी छोड़ने का है और पार्टी से बाहर आने का है, ये केवल सवाल वहीं पर अगर सीमित न रखें तो ऐसा पहली बार देखा जा रहा है। और Bihar के परिप्रेक्ष्य में बात करें तो मास स्केल पर पार्टी से जुड़े लोग, संगठन से जुड़े लोग पार्टी से बाहर आ रहे हैं। आपने एक और उदाहरण दिया राजेंद्र जी का, जहानाबाद से इंदू कश्यप का नाम भी सामने आया, उषा विद्यार्थी हैं।
उषा विद्यार्थी हैं?
तो ये लोग पार्टी छोड़कर भाजपा की कथित तौर पर लोजपा ज्वाइन कर रहे हैं, जिसको कथित तौर पर बी टीम कहा जा रहा है BJP की। ठीक है, मैं बात कर लूं। और इतनी उपेक्षाओं के बावजूद गोविंदाचार्य जैसे संघ के बड़े नेता पार्टी में अभी भी बने हुए हैं। तो आप लोगों को देखकर क्या ये मान लिया जाए कि भाजपा वो पार्टी विद the difference, मतलब जिसमें तमाम तमाम तरह के मतभेदों और विचारधाराओं का जहां अंतर होता है, उसकी कोई जगह नहीं रही भाजपा?
नहीं, देखिए कुछ तो समय के साथ गिरावट हुआ है। जो नए गिरावट, नए नए जो लोग आए हैं, पुराने लोगों को दरकिनार करने की कोशिश कर, भरपूर कोशिश कर रहे हैं।
भाजपा में समय के साथ गिरावट हुई है।
इसको संघ को और सबको मिलकर संभालना पड़ेगा।
ये ये आरोप तब भी लगे थे 2014 विधानसभा चुनाव के पहले।
लग, लगते हैं, लगते हैं, क्योंकि जो सच्चाई है आपको बता दूं, हम तो उस समय से काम कर रहे हैं साहब।
हाँ
मैं जेएनयू में पढ़ने गया था जब पार्टी के दोस्त सांसद हुआ करते, तब से मैं काम कर रहा हूँ, BJP में कर रहा हूँ। नड्डा जी के साथ मैं युवा मोर्चा में भी काम वही शुरू किया।
जी।
तो जो आपने बोला ये बात सही है, कार्यकर्ताओं को ऐसा लगा, ऐसा नहीं कि हम लोग BJP से रिजाइन किया फिर टिकट लिया, ऐसा कुछ नहीं हुआ। कार्यकर्ताओं को लगा कि जब एलजेपी का गठबंधन दिल्ली में है और नीतीश कुमार की पॉपुलैरिटी समाप्त हो चुकी है वर्चुअली, क्योंकि कुछ करते नहीं है, सिर्फ घोषणा करते हैं, जात पात की ये भी राजनीति पर चले गए, दलित को तोड़ो, महादलित बनाओ, ये करो, और जो लालू यादव जी किए थे, तो देखिए वो चौदह साल में लोग त्रस्त थे उस अपहरण और रंगदारी से, टाउन के लोग भी इनसे त्रस्त है भ्रष्टाचार के चलते। आप सड़क घूम लीजिए, रोज बनती है, रोज टूटती है। तो लोगों की एक उम्मीद जगी कि अब हमारा गठबंधन अकेले BJP ने किससे होगा। तो लोगों के मन में एक घर कर गया, घर कर गया था कि जो तीन महीने पहले से चिराग पासवान जी बोल रहे थे कि मैं जेडीयू के खिलाफ कैंडिडेट दूंगा, BJP के खिलाफ नहीं दूंगा, तो लोगों को कला कि असली समझौता तो यही है। जब जेडीयू को मानता ही नहीं है कार्यकर्ता, पब्लिक मानती नहीं है, तो पब्लिक और कार्यकर्ता के प्रेशर में ये सभी लोग आ गए एलजेपी में। इसीलिए आप ये समझ लीजिए कि असली गठबंधन, नारा भी देखिएगा, BJP एलजेपी ही है, और बोलने में भी अच्छा लोगों को लगता है। और आप देखिएगा कि नारे लगते हैं।
बोलने में अच्छा लगता है।
अब ये कह रहे हैं, आप पूछिएगा आगे, मैं पहले बता, फोटो नहीं लगा सकते। एक बात बताओ, ऐसा प्रधानमंत्री देश को पहली बार मिला है जो दुनिया का हर व्यक्ति इनका कायल है, हर व्यक्ति यहाँ भी कायल है, हर कार्यकर्ता कायल है, कार्यकर्ता अपने दिल में रखता है। अरे नीतीश जी और Sushil Modi जी को कहिए फोटो लेकर घूमते रहे मंच पर, उसे कुछ नहीं होना बदलना, वो दिल में है। और ये मैसेज चला गया है साहब कि लोजपा ही असली संगठन की जो पार्टी है लोजपा, वही भाजपा की सहयोगी है। ये मैसेज चला गया, आप कहीं भी घूम करके देख लीजिए। तो इसमें if and but है नहीं, चाहे कितना भी ये मंच से चिल्ला लें।
आप देख नहीं रहे हैं। अच्छा दू, दूसरा एक
लोजपा पीएम पीएम की रैली में नीतीश कुमार हैं, चिराग नहीं है।
तो वो तो वो तो स्वाभाविक है ना।
पीएम पीएम की जो रैलियां प्रस्तावित है Bihar में।
देखिए वो तो स्वभाव देखो वो तो स्वाभाविक है ना, पेपर पर तो गठबंधन उनका है, हम तो पब्लिक और कार्यकर्ताओं की बात कर रहे हैं। आप जो बोल रहे हैं वो सच है, वो तो कैसे वो बुला लेंगे। और दूसरा, जहां तक पार्टी छोड़ने की बात है, मुझे पार्टी से क्यों निकाला? पार्टी में अनुशासन समिति होती है, मैंने अनुशासन भंग किया तो आपको नोटिस देना चाहिए था, अनुशासन समिति की बैठक होनी चाहिए था, आपने कुछ नहीं किया। हमारे अध्यक्ष हैं, खुद राजद से आए हैं प्रदेश अध्यक्ष, इनको समझ में ही नहीं आया, खुद इन्होंने लेटर जारी कर दिया। कोई लेके कोर्ट चला जाए तो ये कहाँ रहेंगे? आप समझ रहे हैं, संगठन का मामला है, तो हमें नोटिस देते, जवाब देने का मौका देते, आपने कुछ नहीं दिया। इसीलिए मैं देख रहा हूँ कि आगे भविष्य में भी लोजपा भाजपा ही साथ है, इसीलिए हम लोग की कोई विचारधारा नहीं बदली है, लोजपा भाजपा हम साथ हैं। जनता जिसको मानती है साहब, वही गठबंधन सही रहता है और वही जिताऊ गठबंधन है।
तो इनडायरेक्टली मतलब ये मतलब हो गया कि आडवाणी से अडानी तक आने वाली पार्टी में अभी इस समय संगठन में कार्य कर चुके लोगों, संघ में कार्य कर चुके चुके लोगों, कार्यकर्ताओं की जगह बहुत कम हो गई है।
देखिए, उपेक्षा होती है समय के साथ लोगों की, होती है, हर जगह होता है, हर सिस्टम में होता है, लेकिन उपेक्षा के साथ साजिश नहीं होनी चाहिए।
होती है।
आप बताओ, मैं इतना सीनियर आदमी तो मुझे बुला करके या बोल देते, देखिए आपका नहीं बन रहा है, आगे किया जो कर, कर सकते थे ना। राजेंद्र जी को बुला के ही कह दी, देखिए राजेंद्र जी हो नहीं रहा है, कर देंगे। भाई आप बात ही नहीं करोगे तो हम मान के चलते हैं कि पार्टी बहुत बड़ी हो गई है और मेरे लिए आपके पास कोई जगह नहीं है, या आप समझते हो मेरी कोई उपयोगिता नहीं है, यही मानेंगे ना। तो हम आए हैं राजनीति करने, अब पान की दुकान तो खोल नहीं सकते। मैं पनेरी हूँ चौरसिया, हम लोग का पेशा है पान, अगर वही करना होता तो मैं पान की दुकान खोल के पहले से नहीं बैठता, मैं पढ़ने क्यों जाता।
जी।
और मैं आया हूँ, मेरे पिताजी अनपढ़, मेरी माताजी अनपढ़, स्वर्गवासी हो गए, लेकिन उन लोगों का जो मेरे प्रति लगाव था, अनपढ़ किसान के बेटा कैसे कैसे मजदूरी करके मुझे पढ़ाया। मैं ट्यूशन पढ़ाता था बच्चों को, उसे खर्च चलाता था, उसके बाद भी मैं पार्टी के लिए मरता रहा, आज कुछ नहीं किया। तो पार्टी को मालूम है। उसके बाद एक व्यक्ति की साजिश के चलते पार्टी नतमस्तक है, वो व्यक्ति पार्टी को रसातल में ले रहा है, पूरा गिरवी रख दिया नीतीश कुमार के हाथों में पार्टी को।
हम्म।
जो किसी को भरोसा ही नहीं हो रहा था कि सासाराम अनोखा सीट भी सरेंडर हो जाएगी। आपको एक उदाहरण बता देता हूं, ये सीट हम तब भी लड़ते थे जब नीतीश कुमार 142 सीट लड़ते थे और हम 101 लड़ते थे, तब भी दोनों सीट जीतते थे।
हम्म।
सासाराम तो हम 90 में जीते थे जब लालू यादव की तूती बोलती थी, 95 में जीते थे, सिर्फ 2000 में हारे।
हम्म। जी। हम्म।
और फिर पिछली बार।